हेलो एवरीवन, आज मैं आपको अपने वीडियो में ये बताऊंगी कि पार्लर जैसा ब्लीच आप घर पे बैठ के किस तरह से कर सकते हो। मैं यहाँ पे NATURAL Gold Bleach का यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे किसी भी ब्लीच का यूज़ अपने फेस के अकॉर्डिंग कर सकते हो। ब्लीच बनाने के लिए आप कांच का या प्लास्टिक का बाउल ही यूज़ करें। यहाँ पे मैं अपने फेस के अकॉर्डिंग ब्लीच लूँगी और ब्लीच के साथ हमें मिलता है एक्टिवेटर पाउडर। तो मैं एक्टिवेटर पाउडर को दो चुटकी लूँगी और ब्लीच के साथ बहुत अच्छे से मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। ब्लीच लगाने से पहले आप अपना फेस बहुत अच्छे से क्लीन करें और उसके बाद फिर ब्लीच लगाएं। आप वीडियो में देख सकते हो कि मेरे फेस पे काफ़ी ज़्यादा टैन हो रखा है और मेरे फेस पे हल्के हल्के बाल भी हैं, जिससे मैं ब्लीच अप्लाई करूँगी अपने फेस पे, जिससे मेरा स्किन टोन सेम हो जाएगा। अगर आपके फेस पे किसी भी तरह के एलर्जी है या पिंपल्स है तो आप ब्लीच का यूज़ ना करें। मैं सबसे पहले हेयर बैंड की हेल्प से सारे बालों को कवर करूँगी और ब्लीच की मिक्सिंग एक्टिवेटर के साथ बहुत अच्छी तरह से करें, जिससे ब्लीच बहुत अच्छे से हमारे फेस पे अप्लाई होगा। सबसे पहले मैं ब्लीच को अपने चिक्स के साइड से लगाऊंगी और फिर पूरे फेस पे लगाऊंगी। ब्लीच लगाते समय आई एरिया अवॉइड करें। मैं ब्लीच को रखूँगी अपने फेस पर पंद्रह मिनट तक। अगर ब्लीच इस तरह से बीच-बीच में फूल जाए तो आप इस तरह से फिंगर की हेल्प से घुमाएं, जिससे आपकी ब्लीच पूरे फेस पे बहुत अच्छे से अप्लाई होगी। ब्लीच करने के बाद आप किसी भी क्लीनअप या फेशियल का यूज़ ज़रूर करें, जिससे आपको ब्लीच के और फेशियल के रिज़ल्ट दोनों ही अच्छे मिलेंगे। हमें अपने फेस पे खाली ब्लीच नहीं करना चाहिए। पंद्रह मिनट ब्लीच रखने के बाद मैं गीले टिश्यू टॉवल से अपना फेस बहुत अच्छे से क्लीन करूँगी ठंडे पानी से। आप देख सकते हो मेरे फेस पे कि मेरे फेस पे ब्लीच बहुत अच्छे से अप्लाई हुई है और उसका ग्लो भी मेरे फेस पे आ रहा है। ब्लीच करने के बाद आप साबुन अवॉइड करें अपने फेस पे चार से पाँच घंटे तक और धूप में जाना भी अवॉइड करें। अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.